So hi friends, welcome back to your own channel Street Study Academy. तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे master cadre physical education का जो एग्जामिनेशन आपका रिसेंटली हुआ है उसकी Expected cut off क्या रह सकती है। सो master cadre 4161 physical education की Cut Off trace out करने की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे। कैटेगरी वाइज हम जो जो Cut Off है आपकी वो ट्रेस आउट करेंगे इस वीडियो में। तो ट्राई करना वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखने का। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। बेल आइकन प्रेस करना जरूरी है क्योंकि इसी से ही आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। So please subscribe and then press the bell icon, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि टोटल वैकेंसीज कितनी थी। तो टोटल वैकेंसीज थी यहाँ पे 168, ठीक है। तो आप देख सकते हैं बाकी एग्जाम की तुलना में यहाँ पे डेफिनेटली वैकेंसीज तो कम ही हैं। तो एक गोल्डन रूल क्या रहता है, जब कभी भी एक तो वैकेंसीज कम होती हैं तो ऑब्वियस सी चीज़ है कि Cut Off का जो लेवल होता है वो हाई चला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या रहता है, अगर एग्जामिनेशन आपका ईजी रहता है तब भी क्या होता है, जो Cut Off का लेवल होता है वो हाई चला जाता है। बट यहाँ पे हमें ऑलरेडी वैकेंसीज कम होती हुई देखने को मिली हैं, तो आप कह सकते हैं Cut Off यहाँ पे थोड़ी सी हाई लेवल पे जाती हुई देखने को मिलेगी। इसके अलावा हमने यहाँ पे ईजिली देखा है जो कैंडिडेट्स थे, जहाँ पे जो भी फीडबैक हमें मिला है उसके बेसिस पे 55 टू 65 ऐसे क्वेश्चंस थे जो कैंडिडेट जिन्होंने इवन प्रिपरेशन अच्छे से नहीं की थी वो भी इजीली यहाँ पे अटैम्प्ट कर पा रहे थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Cut Off का जो लेवल है वो क्वाइट थोड़ा सा हाई जाता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे एक तो पेपर का अगर मैं लेवल की बात करूँ या फिर यहाँ पे मैं बात करूँ वैकेंसीज की तो वो थोड़ी सी कम थी, ठीक है। फिर भी हम वीडियो के एंड में क्या फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि सेफ स्कोर क्या रहेगा, ठीक है, वो हम एंड में फाइंड आउट करेंगे। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करने हैं हमेशा की तरह अनरिजर्व कैटेगरी की, ठीक है, या फिर जिसको आप जनरल कैटेगरी भी बोलते हो, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी में अगर आपके मार्क्स 125 टू 135 आ रहे हैं then I would like to say, मैं कहना चाहूँगा कि you are in the safe range, ठीक है। जनरल कैटेगरी में अगर आपके मार्क्स 125 टू 135 इस रेंज में है then you are in quite safe range, ठीक है। फिर भी अगर आप 130 प्लस लेके आ रहे हो then मैं यही कहूँगा कि आपकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई है यहाँ पे सिलेक्शन की। नेक्स्ट बात करते हैं हम बीसी कैटेगरी की, ठीक है। तो बीसी कैटेगरी की बात करूं तो अगर बीसी कैटेगरी में आपके मार्क्स 120 टू 128 की रेंज में आ रहे हैं then I would like to say these are the good marks, ठीक है। जो आपके ये मार्क्स हैं अच्छे मार्क्स हैं अगर आप इस रेंज में अपने मार्क्स लेके आ रहे हैं, ठीक है। चलिए अभी मूव करते हैं S C R and O पे, ठीक है। S C R and O पे, तो S C R and O में कहूँगा अगर आपके मार्क्स 118 से 124 इस रेंज में लाई कर रहे हैं then you are in safe range, ठीक है। तो ये एक सेफ रेंज है, अगर आप इस रेंज में आ रहे हैं then मैं यही कहूँगा आपकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई रहने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं S C M and V की, ठीक है। तो S C M and V की अगर बात करें हम, यहाँ पे सेफ रेंज सेफ स्कोर क्या रहेगा, तो यहाँ पे सेफ स्कोर रहने वाला है 112 टू 121। अगर आप इस रेंज में S C M and V में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, इस रेंज में बैठ रहे हैं, then you are in the safe range.
लास्ट में बात करते हैं हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैटेगरी की। तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की आपको पता है, अगर मैं जनरल की बात करूं तो काफ़ी इनकी भी कट ऑफ हाई जाती है, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट्स जनरल के ऐसे होते हैं जो आपको मालूम होगा ईडब्ल्यूएस का भी सर्टिफिकेट बना लेते हैं अगर उनकी जो इनकम का इनकम का क्राइटेरिया उस रेंज में बैठता है, ठीक है। तो बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो जनरल से ईडब्ल्यूएस में भी ऑलरेडी शिफ्ट हो चुके हैं, तो यहाँ पे कट ऑफ हाई ही जाती है। बट फिर भी अगर हम कहें तो ये 122 से 130 में अगर आपके जनरल ईडब्ल्यूएस में मार्क्स आ रहे हैं then you are in quite safe range. अभी लास्ट में हम बात करते हैं कि सेफ स्कोर क्या रहेगा, कितना मार्क्स आप लेके आएँ तो वो सेफ स्कोर चला जाएगा आपका। तो सेफ स्कोर अगर मैं बात करूं, अगर आप 120 प्लस मार्क्स लेके आ रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि ये आपका सेफ स्कोर है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे इस रेंज में आ रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि आप अपना यहाँ पे जो सिलेक्शन के चांसेस है काफ़ी ब्राइट मान के चल सकते हैं। तो ये एक सेफ स्कोर है। बहुत से कैंडिडेट्स बाद में पूछते हैं कि सर सेफ स्कोर क्या रह सकता है। So I would like to say कि 120 plus is the safe score for physical education master cadre 4161। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, जितने भी आपके ग्रुप्स हैं, चाहे व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, आप चाहें तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो टेलीग्राम पे भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे आपको सर्च कर लेना है at the rate street study two four seven, और इंस्टा पे भी आपको सेम आईडी सर्च करनी है Street Study two four seven. तो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे हम सेम आईडीज़ के साथ अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी डाउट हो आप तो आप वहाँ पे भी पूछ सकते हैं। So thank you so much, bye bye for now and as always God bless you all.